नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो बात करने वाले हैं Mrs bector food के बारे में। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि जब से ये स्टॉक्स एनएससी बीएसई में लिस्ट हुआ है तब से लेकर अब तक अच्छा खासा डाउनफॉल हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुका है। अब गिरावट हो चुकी है, लो लेवल बना चुका है या नहीं, या फिर और भी नीचे के लेवल हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिलेंगे, तो क्या लेवल देखने को मिल सकते हैं और ये स्टॉक्स अगर यहीं पर रुक जाता है तो फिर स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को रिकवरी कब तक देखने को मिलेगी। फिलहाल में क्या है कि अगर मैं नीचे के लेवल की बात करूं तो ये स्टॉक्स आपको लगभग तीन सौ छिहत्तर रुपये से भी नीचे या फिर कह सकते हैं कि इसके आसपास जाता हुआ दिखाई दिया। अब वहां से लेकर अब तक हमें जो रिकवरी देखने को मिली है काबिल तारीफ कही जाएगी। फिलहाल में चार सौ दस रुपये के आसपास देखने को मिल रहा है। तो काफ़ी सारे निवेशक इस समय घबराए हुए हैं कि क्या हमें इस स्टॉक्स को, इस कंपनी को किस नज़रिए से देखना चाहिए, क्या इसके अंदर हमें बाई करना चाहिए या नहीं, लॉन्ग टर्म के हिसाब से किस तरीके की कंपनी दिखाई देती है। अब तक आपने जो कुछ देखा है सिर्फ गिरावट देखी है, देखा एक महीने में अच्छा खासा मोमेंटम आपने नीचे की तरफ देखा और स्टॉक्स के अंदर लगभग चार सौ चौंसठ से भी ऊपर के लेवल हमें देखने को मिले थे। तब से लेकर अब तक जो है अच्छे खासी गिरावट हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुकी है। अब काफ़ी सारे लोग जो है ये सोच रहे हैं कि भाई चार सौ चौंसठ के लेवल देखे थे, ये स्टॉक्स तो छः सौ रुपये से लगातार गिरता हुआ नज़र आ रहा है, तो अब जो है इसके अंदर हम लोगों को कौन से वे लेवल्स देखने को मिलेंगे। अगर आप चार्ट को बारीकी से समझने की कोशिश करेंगे तो एक कंसोलिडेशन का मूड हमें स्टॉक्स के अंदर देखने से लग रहा है कि हाँ, इसके अंदर हम लोगों को ये लेवल्स जो है एक बेस लेवल का काम कर सकते हैं। तो तीन सौ छिहत्तर रुपये के आसपास अगर ये स्टॉक्स रुकने की कोशिश करता है तो फिर इसके अंदर हम लोगों को यहाँ से रिकवरी दिखनी स्टार्ट हो जानी चाहिए। तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से काफ़ी सारे लोग ये सोच रहे हैं कि भाई अब कौन से वे लेवल्स दिखेंगे, ऊपर जाएगा, नीचे जाएगा, कहाँ जाएगा। तो सबसे बड़ी बात ये निकल के आ रही है कि नीचे के लेवल से हम लोगों को रिकवरी देखने को मिली है, मजबूत स्थिति में इस समय दिखाई दे रहा है। अब कंपनी इस समय जो है फिलहाल में अगर कंपनी के बारे में ही बात करें तो कंपनी करती क्या है, कंपनी बनाती क्या है, तो कंपनी बनाती है ब्रेड और बिस्किट्स। तो कंपनी ब्रेड और बिस्किट्स का निर्माण करती है। आपने देखे होंगे Mrs bector foods के जो है काफ़ी सारी वैरायटी आपको मिल जाएगी मार्केट के अंदर। तो अगर मैं पहले सबसे पहले बिस्किट्स की बात करूँ तो बिस्किट का निर्माण करती है, बहुत सारी वैरायटी आपको इसके अंदर मिल जाएंगी। आजकल लोग जो है काफ़ी सारे जो है अलग-अलग वैरायटी के बिस्किट्स खरीदना पसंद करते हैं, तो इसका भी जो है काफ़ी ट्रेंड चल रहा है। तो बिजनेस के ग्रोथ के अंदर भी हम लोगों को जो है अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिला। इसी तरीके से अगर मैं बात करूँ बिस्किट्स की तो बिस्किट जो है पैकेट बंद होते हैं तो जल्दी से ख़राब भी नहीं होते हैं, तो आप ये चीज़ भी थोड़ा सा ऑब्जर्व करके चल सकते हैं। दूसरी बात यह है कि ब्रेड, ब्रेड को ज़्यादा टाइम तक हम जो है सेफ नहीं कर सकते हैं। कहने का मतलब है एक लिमिटेशन है, एक टाइम है, उसके जो है टाइम के दौरान ही उस ब्रेड को हम अगर यूज़ कर लेंगे तो ठीक ठाक है, बाकी अगर यूज़ नहीं करेंगे तो वो ख़राब हो जाता है। तो अगर लॉन्ग लाइफ बिजनेस है, बिस्किट चलते रहेंगे, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। फिलहाल में कुछ टाइम तक तो चलते ही हैं और उसके बाद में जो है वे ईजिली सेल हो जाते हैं। तो अब इन कंपनी का जो है बिजनेस किस तरीके का है, कंपनी के अंदर हम लोगों को कितनी जान दिखाई दे रही है, कितना मजबूत हमें दिखाई दे रहा है कि लॉन्ग लाइफ में जो है ये कंपनी हम लोगों को अच्छा खासा मोमेंटम करके दिखाएगी। चलिए खरीद भी लेते हैं तो फिर खरीदने के बाद में क्या इसके अंदर कंडीशन है कि हम लोगों को पैसा देगी ही देगी या फिर इसके अंदर हम लोगों को ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न ही देखते देखने को मिलते रहेंगे। वैसे भी फूड से रिलेटेड जो बाकी की अदर कंपनियां हैं उनके अंदर अगर आप जो है चार्ट पैटर्न उठा के देखेंगे तो अब तक आपने अच्छा खासा जो है मूवमेंट ऊपर को ही देखा है। तो चलिए दोस्तों वैल्यूएशंस के हिसाब से समझने की कोशिश करते हैं कि कंपनी किस तरीके की है लॉन्ग टर्म में। अगर मार्केट में वैल्यू की बात करें तो लगभग 2414 करोड़ से ऊपर मार्केट कैप देखने को मिल रहा है। आपने देखा कि लगभग 370 के आसपास स्टॉक्स प्राइस जो अपना लो बनाता हुआ नजर आया। उसके बाद से अब काफ़ी अच्छी रिकवरी अभी तक हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुकी है। इसी तरीके से अगर देखें तो डिविडेंड भी ये कंपनी हम लोगों को दे रही है तो पॉइंट वन एट परसेंट के आसपास डिविडेंड यील्ड देखने को मिल रही है। कैश देखें तो लगभग 25 करोड़ के आसपास कंपनी के ऊपर कैश भी देखने को मिल रहा है। अर्निंग पर शेयर पॉजिटिव चल रहा है। अगर बात करें सेल्स ग्रोथ की तो नेगेटिव देखने को मिल रही है। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो पॉजिटिव देखने को मिल रही है। अब दोस्तों चार्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग तो गिरावट ही देखने को मिल रही है, बट अगर वैल्यूएशन चार्ट की बात करें तो उसके अंदर भी हम लोगों को इसी तरीके के लेवल देखने को मिल रहे हैं। अब सेल्स ग्रोथ के बारे में बात करते हैं तो पिछला पाँच साल किस तरीके का रहा है तो लगभग चार साढ़े चार परसेंट के आसपास हम लोगों को इसके अंदर उछाल देखने को मिली। तीन साल में लगभग साढ़े छः परसेंट के आसपास उछाल देखने को मिली, बट पिछला जो साल रहा है उसके अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली। इसी तरीके से अगर प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो पिछला साल जो रहा है उसके अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली, बट ओवरऑल सेंटिमेंट्स पॉजिटिव कहे जा सकते हैं। इसी तरीके से रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करते हैं तो पाँच साल में आपको उछाल देखने को मिला, तीन साल में भी उछाल देखने को मिल रहा है, एक साल में भी स्थिति मजबूत ही दिखाई दे रही है। आर ओ सी की बात करते हैं तो चार्ट हम लोगों को थोड़ा सा गिरता हुआ दिखाई दे रहा है। पाँच साल में लगभग सिक्सटीन परसेंट के आसपास आप देखने को मिला, तीन साल में थर्टीन परसेंट और एक साल में हम लोगों को इलेवन परसेंट के आसपास देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों जानने की कोशिश करते हैं कि शेयर होल्डिंग पैटर्न्स किस तरीके के हैं। तो प्रमोटर्स ने लगभग इक्यावन परसेंट के आसपास जो है स्टेक होल्ड कर रखे हैं। पब्लिक की हिस्सेदारी की बात करें तो लगभग अड़तीस परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है। डी I S सात परसेंट से ज़्यादा और एफ I S लगभग दो ढाई परसेंट के आसपास देखने को मिल रहे हैं। दोस्तों एक और मज़ेदार बात मैं आपको आज बताने वाला हूँ, जो किसी भी शेयर के अंदर आप अगर आप देखते हैं कि पब्लिक की होल्डिंग आपको नियर बाय अगर प्रमोटर्स की होल्डिंग के आसपास दिखाई देती है तो ऐसे शेयर्स के अंदर जिनमें पब्लिक की होल्डिंग्स काफ़ी ज़्यादा होती हैं उन शेयर्स के अंदर हम लोगों को मैनिपुलेशंस का खतरा बहुत कम रहता है। दोस्तों बात करते हैं अब कंपनी की परफॉर्मेंस के बारे में, किस तरीके की परफॉर्मेंस अब तक हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल रही है। तो ईयर बाय ईयर कैलकुलेशन से समझने की कोशिश करते हैं तो 2016 के अंदर लगभग 555 करोड़ के आसपास नेट सेल्स ग्रोथ देखने को मिली थी। उसके बाद 2017 के अंदर पाँच सौ सतासी करोड़ के आसपास नेट सेल्स ग्रोथ देखने को मिली। उसके बाद 650 करोड़ के आसपास देखने को मिली, बढ़ गई। 2019 के अंदर वापस से बढ़ी 735 करोड़ के आसपास, बट 2020 के अंदर थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट आपको देखने को मिल रहा है, 707 करोड़ के आसपास प्रोग्रेस देखने को मिली। तो दोस्तों आपको एक चीज़ यहाँ पे नोट करने वाली है, आपने देखा कि 16, 17, 18, 19 लगातार आपको जो है प्रोग्रेस देखने को मिली है नेट सेल्स के अंदर। अब चलिए नेट सेल्स के अंदर तो हम लोगों को बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, प्रॉफिट देख लेते हैं किस तरीके से होता हुआ नजर आ रहा है। तो प्रॉफिट हुआ लगभग 38 करोड़ के आसपास हम लोगों को 2016 में, उसके बाद वापस से 25 करोड़ के आसपास देखने को मिल रहा है, डाउन देखने को मिला।
वापस से बढ़ता हुआ नजर आया लगभग बत्तीस करोड़ के आसपास, फिर वापस से ग्रोथ देखने को मिली बत्तीस दशमलव तीन आठ करोड़ के आसपास। कहने का मतलब ये है कि हमें एक साल जो था 2017 का, उसके अंदर हम लोगों को डाउनफॉल देखने को मिला था, बट उसके बाद से फिर इसके अंदर रिकवरी होना शुरू हो गया। तो 2020 काफ़ी ख़राब रहा है कंपनी के लिए, 28 करोड़ के आसपास प्रॉफिट हुआ, तो आप समझ सकते हैं। बट ओवरऑल अगर आप देखने की कोशिश करेंगे तो मजबूत स्थिति में इस समय कंपनी कही जा सकती है। तो दोस्तों लॉन्ग टर्म के हिसाब से आपने देखा जिस तरीके से कंपनी की वैल्यू है इस समय, तो अगर कर्जे की बात करें तो एक सौ इकतीस करोड़ के आसपास कर्जा देखने को मिल रहा है, बट सेल्स के अंदर हम लोगों को लगातार कंटिन्यूसली उछाल देखने को मिल रहा है। आपने देखा जिस तरीके से ईयर बाई ईयर चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, तो एक दो साल ऐसा था जिसके अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली, बट ओवरऑल जो है सेंटिमेंट्स पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। अब खरीदारी आपको करनी है या नहीं करनी है, तो आपको जो है अगर इसके अंदर खरीदारी करनी है तो सिर्फ कम से कम क्वांटिटी, मैं आपको कई बार कह चुका हूं कि अगर आप सौ शेयर्स खरीदना का प्लान बना रहे हैं तो आपको सिर्फ दस शेयर्स ही खरीदने हैं, बाकी के नाइन्टी शेयर्स जो है आपको गिरावट के लिए रखने हैं। तो अगर आप इसके अंदर लॉन्ग टर्म के लिए बना रहना चाहते हैं तो आप दस शेयर्स के साथ में इसके एंट्री कर सकते हैं। उसके बाद में जैसे ही स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को नीचे के लेवल देखने को मिलेंगे तो आपको अपने आप को खुद प्रिपेयर करना है, अपने आप को तैयार रखना है। नीचे जब ये स्टॉक्स जाएगा तो आप तैयार रखेंगे बाकी के नाइन्टी शेयर्स, वो भी आपको जो है टुकड़ों में ही खरीदने हैं। धीरे धीरे करके आपको खरीदारी करते चले जाना है और जब स्टॉक्स के अंदर नीचे जब चला जाएगा, काफ़ी नीचे चला जाएगा, तो उसके बाद में एक बेस बन जाएगा, तो उसके बाद में अच्छा खासा मूवमेंट जब भाई हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिलेगा तो अच्छे खासे रिटर्न भी हम लोगों के नीचे के लेवल से बनते हुए नजर आएंगे। दोस्तों अगर आप डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो UPSTOX के अंदर ऑफर चल रहा है, फ्री में डीमेट अकाउंट ओपन हो रहे हैं, किसी भी तरीके का कोई अकाउंट ओपनिंग चार्ज कंपनी आपसे नहीं ले रही है। और वैसे भी लॉन्ग टर्म के अंदर डिलीवरी में ये किसी भी तरीके का चार्ज आपसे नहीं वसूलती है। आप चाहे एक दिन होल्ड करें चाहे हज़ार दिन होल्ड करें, आपको कोई भी ब्रोकरेज चार्ज कंपनी को नहीं देना है। तो अगर आप डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहां से जाकर आप सीधे डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.